Hey guys, welcome back to my channel. आज हम एक ऐसी स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो आपके दिल को छू लेगी। एक छोटे से टाउन में रहने वाली छह साल की बच्ची कैसे बुक लिखकर बिलियनर बन गई। बट गाइज, ये सुनने में जितना आसान लग रहा था उतना आसान था नहीं। सो गाइज, आइए जानते हैं इसके बिलियनर बनने तक का सफर। आइए जानते हैं कैसे इस बच्ची ने इतना ज्यादा स्ट्रगल फेस करने के बाद भी हार नहीं मानी। इस बच्ची ने छह साल की एज में ही सबसे पहली स्टोरी रैबिट के ऊपर लिखी थी, जिसका नाम उसने रैबिट ही दिया था। एक्साइटेड होके सबसे पहले अपनी माँ को वो स्टोरी सुनाई। सो गाइज, आप खुद सोचो, अगर छह साल की बच्ची इतना क्रिएटिव काम करेगी तो उसकी माँ कितना ज्यादा प्राउड फील करेगी। उसकी माँ ने बहुत ज्यादा तारीफ की और उसे मोटिवेट किया आगे स्टोरी लिखने के लिए। इसके बाद इस बच्ची ने और भी ज्यादा मेहनत किया और अपनी ही काल्पनिक दुनिया में खो गई। यहाँ तक सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था। जैसे ही राउलिंग पंद्रह साल की हुई, उनकी ग्रैंड मदर गुजर गई, जो कि वो अपनी ग्रैंड मदर के बहुत ज्यादा क्लोज थी। ये उनके लाइफ का बहुत बड़ा झटका था जिससे वो बहुत ज्यादा टूट गई। बट रॉलिंग को जरा सा भी अंदाजा नहीं था कि उनकी लाइफ में आगे कितनी मुश्किल आने वाली है। और कुछ समय के बाद उसके माता-पिता का रिश्ता टूट गया, जिससे रॉलिंग की माँ बहुत ज्यादा बीमार रहने लगी और धीरे-धीरे कुछ समय के बाद उसने अपनी माँ को भी खो दिया। रॉलिंग बहुत ज्यादा अकेली पड़ गई थी। उसने कभी सोचा नहीं था गाइस कि उसे इतना ज्यादा दुख देखना पड़ेगा। इस बच्ची ने एक झटके में अपनी पूरी फैमिली खो दी। बट गाइस, इतने से भी बात खत्म नहीं होती है। आगे अभी रॉलिंग को बहुत कुछ देखना बाकी था। वो कहते हैं ना, जिंदगी इतनी आसान नहीं होती है। कुछ समय के बाद रॉलिंग ने अपना मूड चेंज करने के लिए पोर्टुगल चली गई, जहां उसने as a English teacher job join कर लिया था।
कुछ दिन के बाद उसकी मुलाकात एक जर्नलिस्ट से होती है। दोनों में प्यार हुआ और वो दोनों ने शादी कर ली। उसके बाद उनकी एक प्यारी सी बच्ची भी होती है। बट ये खुशियां ज्यादा दिन तक नहीं टिकी। हस्बैंड वाइफ में काफी ज्यादा लड़ाई होने लगी और कुछ दिन ऐसे ही क्लैशेस चलते रहे दोनों में, और उसकी वजह से रॉलिंग डोमेस्टिक वायलेंस का शिकार हुई और हस्बैंड ने घर से भी निकाल दिया। रॉलिंग अपने हाथ में छोटी सी बच्ची को लेकर ऐसे मोड़ पर आ गई थी, ना तो उनके पास पैसा था, ना कोई जॉब थी और ना ही कोई फैमिली मेंबर थे। उसने कभी सोचा नहीं था गाइस कि लाइफ ऐसे भी मोड़ पे आ जाएगी। ऐसे टाइम पर उसके दोस्तों ने उसकी मदद की। गाइस, हमेशा याद रखना, जब आपके आगे पीछे कोई नहीं होता ना, तो भगवान आपके साथ होता है। तो आप हार कभी मत मानो, बस आगे बढ़ते रहो, अपना काम करते रहो। गाइज, अब रॉलिंग अपनी बच्ची के लिए स्ट्रगल कर रही थी। कई कई बार तो ऐसा भी होता था कि वो अपनी बच्ची को खाना खिलाने के लिए खुद कई कई दिनों तक भूखी रहती थी। जैसे तैसे करके वो अपनी जिंदगी काट रही थी। और अब तो वो ये भी सोचने लगी थी कि मैं बहुत बड़ी फेलियर हूँ और मेरे साथ हमेशा बुरा ही हुआ है और आगे भी होता रहेगा, शायद मेरी किस्मत ही ऐसी है। सोचो गाइस, ये अपनी लाइफ में इतना ज्यादा डिमोटिवेट हो गई थी कि सुसाइड तक करने को सोच लिया था।
But जब वो अपनी बेटी का मुंह देखती थी तो सोचती थी कि इसकी क्या गलती है, जो भी आज तक हुआ है या होता आया है उस सबको ब्लेम करके कोई फायदा नहीं है। अब मुझे अपनी लाइफ में मूव ऑन करना चाहिए और जिस काम में मैं माहिर हूँ मुझे वो काम करना चाहिए। और गाइस वो काम था कहानियां लिखना। अब उसने अपने सारे दुख और दर्द को भूलकर दोबारा कहानियां लिखना शुरू किया और वो अपने बच्ची को घर पर सुलाकर पास के कैफे में जाकर कहानियां लिखती थी। और कैफे में ज्यादा टाइम बैठने के लिए वो सिर्फ एक कॉफी ऑर्डर करती थी जिससे उसे कैफे में बैठने दिया जाए। और ऐसे ही करते करते उसने अपने नॉवेल के तीन चैप्टर को कंप्लीट कर दिया और अब वो अपने नॉवेल को पब्लिशर के पास भेजना शुरू कर दिया। बट एक के बाद एक सारे पब्लिशर ने उसके नॉवेल को रिजेक्ट कर दिया। गाइस वो इतनी ज्यादा डिमोटिवेट हो गई कि उसे लगने लगा कि शायद मेरे ही अंदर टैलेंट नहीं है, तभी मेरे काम को रिजेक्ट किया जा रहा है, भले ही वो अपना हंड्रेड परसेंट दे रही थी। बट गाइस वो कहते हैं ना, अगर आप मेहनत करते जा रहे हो तो आपको एक न एक दिन सक्सेस जरूर मिलती है। ऐसे ही ब्लूमबर्ग पब्लिशर ने थोड़ा सा इंटरेस्ट दिखाया और वो उसकी कहानी को सुनने के लिए रेडी हो गए। गाइस किस्मत तो देखो, उस दिन उस पब्लिशर की आठ साल की बेटी मौजूद थी। उसे उस कहानी को सुन के बहुत मजा आया। उसने कहा कि आप उसके आगे के चैप्टर को कब लिखोगे? तो ये बात सुनकर पब्लिशर को लगने लगा कि शायद बच्चों को ये कहानी सुनकर बहुत मजा आएगा। वो पब्लिशर रेडी हो गया बुक को पब्लिश करने के लिए, पर उन्होंने रोलिंग को एक एडवाइस दी कि आपको फुल टाइम जॉब भी देख लेनी चाहिए, क्योंकि बच्चों की कहानियां लिखकर आप कुछ खास कमा नहीं पाओगी। इकतीस की उम्र में जून नाइनटीन नाइंटी सेवन में रोलिंग ने अपनी पहली बुक को लॉन्च किया। उनकी किताब का नाम Harry Potter and the Philosopher's Stone था और पहले इसकी हजार कॉपी को प्रिंट किया गया। जैसे जैसे लोग पढ़ने लगे वैसे वैसे लोगों को बहुत इंटरेस्ट आने लगा और इसकी डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ गई। जैसे जैसे कॉपियां बिकने लगी और भी ज्यादा कॉपियां प्रिंट होने लगी और पांच महीने बाद इनके बुक को नेस्ले स्मार्टीज बुक अवार्ड्स मिला। ये बुक दुनिया की बेस्ट सेलिंग बुक में शामिल हो चुकी थी। सोचो गाइस, कुछ महीने पहले इनके पास खाने तक के पैसे नहीं थे, आज jk rowling दुनिया की बेस्ट राइटर में शामिल हो चुकी थी। उसके बाद इन्होंने एक के बाद एक सात बुक पब्लिश किया जो कि चार सौ पचास मिलियन से ज्यादा कॉपी बिक चुकी थी। दो हज़ार चार में फोर्ब्स मैगजीन के द्वारा बताया गया कि jk rowling दुनिया की ऐसी पहली वुमेन है जो किताबें लिखकर बिलियनर बनी। गाइस jk rowling को हर बार किस्मत ने धोखा दिया, बट इन्होंने गिव अप नहीं किया और अपना हार्डवर्क करती रही। इससे वो आज दुनिया की सक्सेसफुल वुमेन है। सो गाइज आपको ऐसे ही मेहनत करते रहना है। लाइफ में बहुत सारे अप्स एंड डाउन आते रहते हैं, बट हमें हार नहीं मानना है। सक्सेस हमें जरूर मिलेगी, हो सकता है कि वो थोड़ी लेट मिले बट मिलेगी जरूर। I hope कि आपको ये स्टोरी सुनने के बाद आपके अंदर जरूर आग लगी होगी, तो इस आग को बुझने मत देना और अपनी लाइफ में कुछ करके दिखाना। So all the best guys, thanks for watching. अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा तो यार लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, जिससे कि हम आपके लिए और भी ऐसी ही मोटिवेशनल वीडियोस लाते रहें। Good bye.